नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे एंड अपने घर पर होंगे। आज की इस ज़बरदस्त वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, अगर आपने यहां पर किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड यहां पर बनवा लिया है एंड आप अपने उस क्रेडिट कार्ड से काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, परेशान होकर आप उस क्रेडिट कार्ड को बंद करना चाहते हैं, आपके यहाँ पर आए दिन पैसे कटते रहते हैं, तो आपको अपने क्रेडिट कार्ड को बंद किस तरह से करना है उसका सही प्रोसेस पता नहीं होता है। लेकिन अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड को हंड्रेड वन परसेंट बंद करना चाहते हैं तो आज आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि अगर आपका किसी भी बैंक में क्रेडिट कार्ड है एंड आप अपने उस क्रेडिट कार्ड को बंद करना चाहते हैं तो मात्र पाँच मिनट के अंदर घर बैठे आप अपने क्रेडिट कार्ड को कैसे बंद कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर आपके लिए बैंकिंग एंड फाइनेंस को बहुत ही ज़्यादा आसान बनाता हूँ। सो अब हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के अपनी मेन। दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर आपसे बात कर लेते हैं कि क्रेडिट कार्ड क्या होता है। दोस्तों क्रेडिट कार्ड एक ऐसा कार्ड होता है जिस कार्ड की हेल्प से आप अगर इस मंथ में आप शॉपिंग करते हैं तो उसका बिल यहाँ पर नेक्स्ट मंथ की पाँच तारीख को जनरेट होता है एंड पच्चीस तारीख तक आपको पे करना होता है, यानी कि एक महीने से पैंतालीस दिन के लिए आपको फ्री में पैसा यूज़ करने के लिए मिल जाता है। लेकिन अगर आप पैंतालीस दिन के बाद अपने क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट करते हैं तो वहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी पेनल्टी आपके ऊपर लग जाती है अगर आप कोई भी बिल लेट कर देते हैं। सो इसलिए यहाँ पर काफ़ी सारे भाई ऐसे होते हैं जो यहाँ पर अपना क्रेडिट कार्ड तो बनवा लेते हैं लेकिन फिर वो उसका बिल को टाइम से पे नहीं कर पाते हैं, जिससे उन्हें उसके ऊपर काफ़ी सारी पेनल्टी भरनी पड़ जाती है एंड वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो अब मैं यहाँ पर आपसे बात कर लेता हूँ कि आपको अपने क्रेडिट कार्ड को बंद किस तरह से करना होता है। दोस्तों क्रेडिट कार्ड को बंद करने के कुल यहाँ पर दो तरीके निकल कर आते हैं। पहला तरीका जो यहाँ पर होता है वो है यहाँ पर अपने पास वाली ब्रांच में जाकर आप अपने क्रेडिट कार्ड को बंद कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप समझिए, अगर मान लीजिए आपके पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का क्रेडिट कार्ड है एंड आप उसे बंद करना चाहते हैं तो आपको सिंपली अपने नियर बाई स्टेट बैंक की ब्रांच के अंदर जाना है एंड वहां पर जो भी आपको क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट में जो भी पर्सन मिलेगा उसके पास जाकर आपको बोलना है कि सर हमें अपने क्रेडिट कार्ड को बंद करना है, आप हमारे क्रेडिट कार्ड को बंद करने के लिए रिक्वेस्ट अप्रूव कर दीजिए। तो जो भी पर्सन वहां पर आपको मिलेगा वो आपके क्रेडिट कार्ड को बंद करने के लिए रिक्वेस्ट रेज कर देगा। उसके बाद कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव आपके पास कॉल करेंगे एंड आपसे आपकी पर्सनल जानकारी वहां पर मांगी जाएगी। जब आप उन्हें सारी जानकारी बिल्कुल सही सही प्रोवाइड करा देंगे तो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की तरफ से आपका क्रेडिट कार्ड परमानेंटली बंद कर दिया जाता है। उसके बाद आपके अकाउंट से किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं करता है। एंड उसके बाद आपको सिंपली कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से बोलना है कि आप हमारे घर पे नो ड्यू सर्टिफिकेट भी यहाँ पर सेंड कर दीजिए। तो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव आपके घर पर जब आपका क्रेडिट कार्ड बंद हो जाता है तो नो ड्यू सर्टिफिकेट भी सेंड कर देते हैं। ये पहला तरीका जो मैंने आपको बताया है, ये तरीका सभी बैंकों में अप्लाई होता है।
अगर आपका स्टेट बैंक से अलग किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है तब भी आप इस तरीके को फॉलो करके अपना क्रेडिट कार्ड बड़ी आसानी से बिना परेशान हुए बंद कर सकते हैं। तो जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। दोस्तों अब मैं यहाँ पर आपसे बात कर लेता हूँ दूसरे तरीके के बारे में जिसे फॉलो करके आप अपने क्रेडिट कार्ड को परमानेंटली बंद कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आपको पता है आज के टाइम में हमारे देश के जितने भी यहाँ पर government bank and private bank है वो सारे डिजिटल हो चुके हैं एंड उनके यहाँ पर काफ़ी अच्छे कस्टमर सपोर्ट यहाँ पर होते हैं। अगर आप भी यहाँ पर किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड बंद करना चाहते हैं तो आपको सिंपली मेरे बताए हुए स्टेप को फॉलो करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको पता होगा जब भी आप अपना क्रेडिट कार्ड जारी कराते हैं तो वहाँ पर आपको एक कस्टमर केयर का सपोर्ट भी ज़रूर मिल जाता है। तो आपको सिंपली जिस भी बैंक का आपके पास क्रेडिट कार्ड है उस बैंक के कस्टमर केयर सपोर्ट पर आपको कॉल करनी है। कॉल करने के बाद आपको उनसे यहाँ पर बात करनी है कि सर हम अपने इस क्रेडिट कार्ड को बंद करना चाहते हैं, आप हमारे इस क्रेडिट कार्ड को परमानेंटली क्लोज कर दीजिए। तो वो आपसे पहले तो यहाँ पर कुछ रीजंस कंफर्म करेंगे कि आप इस क्रेडिट कार्ड को किस लिए बंद करना चाहते हैं, आपको क्या दिक्कतें आ रही हैं, तो आप उन्हें सारे जेन्युइन वैलिड रीजन यहाँ पर बता दीजिए। उसके बाद आपको उनसे बोलना है कि सर आप हमारे इस क्रेडिट कार्ड को परमानेंट ही प्लीज़ बंद कर दीजिए, हम भविष्य में इसे इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं। तो जब आप उनसे ऐसा बोलेंगे तो वो आपके क्रेडिट कार्ड को परमानेंटली क्लोज कर देंगे। उसके बाद आपको उनसे बोलना है कि सर हमारे इस क्रेडिट कार्ड का नो ड्यू सर्टिफिकेट भी आप हमारे रजिस्टर एड्रेस पे या फिर हमारी जीमेल आईडी पर सेंड कर दीजिए, जिसका मतलब यहाँ पर होता है कि हमारे ऊपर आपके कार्ड का किसी भी प्रकार का कोई बकाया नहीं है। जब आपको नो ड्यू सर्टिफिकेट मिल जाए तो आप यहाँ पर समझ लीजिए कि आपका क्रेडिट कार्ड 101% यहाँ पर बंद हो चुका है। अब आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। दोस्तों इस दूसरे तरीके को फॉलो करके आप अपने किसी भी बैंक के क्रेडिट कार्ड को परमानेंटली क्लोज कर सकते हैं। मैंने ये जो तरीका आपको बताया है ये सभी बैंकों में अप्लाई हो। दोस्तों अगर आप यहाँ पर स्टेट बैंक के क्रेडिट कार्ड को बंद करना चाहते हैं एंड उसके ऊपर आपको एक पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, मैं आपके लिए उस पर एक लाइव वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड को कैसे बंद कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर आपके लिए बैंकिंग एंड फाइनेंस को बहुत ही ज़्यादा आसान बनाता हूँ। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।